नमस्कार फ्रेंड, टॉपिक है डिस्कशन के लिए हमारे पास ह्यूमन राइट्स के अंदर torture and other cruel inhuman और degrading treatment और punishment, यानी कि इसके अंदर यातनाएं आएंगी, क्रूरता आएगी या फिर अपमानजनक बिहेवियर treatment या इस तरह की कोई punishment हो जो कि अमानवीय यानी कि इनह्यूमन भी हो सकती है। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि भाई यहाँ पर जो एक बिहेवियर जो है वो रिस्पेक्टेबल नहीं है, वो इनह्यूमन है, वो जो एक आदमी एक्सपेक्ट करता है वो नहीं है। तो उसको लेकर ह्यूमन राइट या मानव अधिकार के अंदर क्या सोच है, क्या कोई कन्वेंशन, कोविनेंट या इस तरह की चीज़ है, उस सब की स्टडी यहाँ पर हम करेंगे। ये जितनी भी चीज़ें बताई हैं दोस्तों, चाहे torture हो, चाहे इनह्यूमन बिहेवियर हो, चाहे किसी तरह का degrading यानी कि अपमानजनक बिहेवियर हो, ये सब जो है वो अलग-अलग का होती हैं, सोसाइटी पर डिपेंड करती हैं, सोसाइटी का जो वर्किंग स्टाइल है या जिस तरह से वो काम करती है उस पर ये डिपेंड करती हैं। और इनको लेकर जो मेथड या तरीके अपनाए जाते हैं वो भी अलग होते हैं, जिसमें कि ये फिजिकल भी हो सकती हैं और मेंटल भी हो सकती है, यानी कि शारीरिक और मानसिक दोनों तरीकों से ये torture, क्रूअल बिहेवियर वो आपसे किया जा सकता है, जिसमें कि आइसोलेशन हो सकता है, इलेक्ट्रिक शॉक यानी कि आपको झटके दिए जा सकते हैं बिजली की, सफोकेशन हो सकती है, पुलिंग ऑफ द टीथ, ठीक है ना, आपके दांत निकालना, तोड़ देना या नाखूनों को तोड़ देना, इस तरह की जो होती हैं चीज़ें, या फिर किसी गर्म चीज़ से जला देना जैसे लोहे की राड या सिगरेट से किसी को जला देना, ये भी इसके अंदर आता है, या किसी के बॉडी पार्ट को नुकसान पहुंचाना, है ना, जैसे पैर की उंगली होगी, हाथ की उंगली होगी, आँख, नाक, कहीं भी किसी तरह का कोई नुकसान पहुंचाना वो भी हो सकता है। और साथ ही साथ आपका सेक्सुअली जो आपको torture किया जा सकता है शारीरिक रूप से, और इसके साथ और भी बहुत सी चीज़ें इसके अंदर इंक्लूड हो सकती हैं। अब सवाल ये आता है कि ये जितना भी treatment है ये किसके साथ होता है, तो ये क्रिमिनल के साथ हो सकता है, अंडर ट्रायल जो प्रिजनर होते हैं उनके साथ हो सकता है, या फिर जो एजेंट होते हैं जो स्पाइंग करते हैं एक दूसरे के देशों के लिए उनके साथ भी हो सकता है। प्रिजनर ऑफ वॉर जो होते हैं यानी कि जो युद्ध के दौरान बंदी बना लिए जाते हैं उनके साथ भी हो सकता है। रिफ्यूजी कोई आपके देश में हो तो उनके साथ भी ये किया जा सकता है। किसी सरकार के ऑपोजिशन लीडर हों, अगर वो सरकार डिक्टेटर बन जाए तो वो भी करवा सकती है अपने अपोजिशन लीडर पर। पत्रकार या जर्नलिस्ट के साथ भी ऐसा हो सकता है। माइनॉरिटी लीडर्स या फिर चिल्ड्रन यानी कि बच्चों के साथ भी ऐसा हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जितने भी हैं ये सारे कहीं ना कहीं किसी ना किसी वीक सिचुएशन में होते हैं, है ना, कहीं ना कहीं वो ऐसी सिचुएशन में होते हैं जहाँ पर वो अपने आप को असहाय महसूस करते हैं कि भाई हम हेल्पलेस हैं या हम उतने पावरफुल नहीं हैं जितने कि बाकी दूसरे नागरिक हैं। तो उस तरह की सिचुएशन का एडवांटेज उठाने का कोशिश किया जाता है और कई बार ये या बहुत से बार ये अथॉरिटीज़ ही होती हैं, ठीक है ना, क्योंकि अथॉरिटीज़ को पता है कि ये वीक हैं और हम इनका एक्सप्लॉयटेशन कर सकते हैं और इसको एज ए पॉलिटिकल वेपन भी यूज़ किया जा सकता है, जैसे मैंने आपको कहा कि ऑपोजिशन लीडर पर ये ट्राई किया जा सकता है। यूडीएचआर यानी कि universal declaration of human right और आईसीसीपीआर यानी कि international covenant on civil and political right जो है उसके अंदर भी जो प्रोविजन अगेंस्ट द torture दी गई है, इन दोनों के अंदर torture क्या है इसको डिफाइन नहीं किया गया था। तो इसलिए जनरल असेंबली जो थी यूनाइटेड नेशन की, उसने 1975 में एक डिक्लेरेशन अडॉप्ट की जो कि torture के अगेंस्ट थी। और जनरल असेंबली ने भी दोस्तों 1984 में एक कन्वेंशन जो थी torture के अगेंस्ट जो थी अडॉप्ट की थी। इसी कन्वेंशन के आर्टिकल के वन के अंडर जो torture जो था उसको डिफाइन किया गया था, जिसमें कि कहा गया था कि कोई भी ऐसा एक्ट जिससे बहुत ज़्यादा पेन या सफरिंग हो जो कि फिजिकल और मेंटल दोनों हो सकता है, यानी कि एक्ट का प्रभाव आप पर मानसिक और शारीरिक दोनों रूप से हो सकता है या दोनों में से कोई एक हो सकता है। और ये जो होगा वो इंटेंशनली इन्फ्लिक्ट किया जाएगा, यानी कि आप इन दोनों एक्ट को मेंटली फिजिकली यूज़ कर रहे हैं, किस तरीके से जानबूझ के कर रहे हैं ये। और ऐसा करने के पीछे कारण क्या हो सकता है, तो इसमें बताया गया है कि या तो आप उस आदमी से कोई इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो या फिर किसी तीसरे पर्सन से इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हो, यानी कि उसको torture कर रहे हो और आप चाहते हो कोई तीसरा आदमी आपको इन्फॉर्मेशन दे, तो ऐसा भी हो सकता है। या फिर आप तीसरे पर्सन से कोई इन्फॉर्मेशन या कोई कन्फेशन लेना चाहते हो, यानी कि torture आप इस आदमी को कर रहे हो पर आप उस आदमी को कह रहे हो कि भाई इन्फॉर्मेशन दे या कोई कन्फेशन दे, स्वीकार कर किसी चीज़ को, नहीं तो मैं इसको torture करता रहूँगा। या फिर वो व्यक्ति जिसको आप torture कर रहे हो उसने कोई गलत काम किया है, या फिर काम किसी तीसरे पर्सन ने किया है पर punishment आप उसको दे रहे हो। और ये सब जो एक्ट हैं वो आप शक के आधार पर भी उठा सकते हो, है ना। आपको सिर्फ शक है कि भाई इसने ऐसा किया हो तो आप तब भी कर सकते हो, अगर आप करते हो तो वो भी इसकी कैटेगरी के अंडर आएगा। और इसी में आगे है कि उस व्यक्ति को इंटिमिडेट करने के लिए, ठीक है ना, डराने के लिए, धमकाने के लिए आप ऐसा कर रहे हो, या फिर किस थर्ड पर्सन को, जैसे कि पहले मैंने बताया, या फिर आप किसी भी रीज़न के लिए, किसी भी कारण के लिए जिसमें कि डिस्क्रिमिनेशन का एलिमेंट हो, आप इस तरह का अगर torture करते हैं तो वो भी इस torture की डेफिनेशन में आएगा। यानी कि आप भेदभाव करके किसी पर torture करते हैं, आप भेदभाव यानी कि आप कोई लीगली जो है गलत काम कर रहे हैं। नेक्स्ट दोस्तों इसके अंदर बताया गया है कि जितनी भी ये पेन सफरिंग की बातें की गई हैं इस डेफिनेशन के अंदर, ये जो है वो किसी पब्लिक ऑफिशियल के द्वारा होनी चाहिए या फिर कोई आदमी as such public official appoint किया गया है उसके द्वारा की गई होनी चाहिए। इसमें इंस्टिगेशन, कंसेंट और एक्विसेंस भी इन ऑफिसर की हो सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर जो स्टेट है उसके ऑफिशियल या उसके अथॉरिटी जो है उनको कंट्रोल में रखने की बात कही गई है कि अगर इन लाइन को वो क्रॉस करते हैं तो वो उनके द्वारा किया गया एक्ट जो है वो torture की डेफिनेशन में आएगा। क्योंकि ज़्यादातर मामलों में हम देखें तो स्टेट की जो ऑफिशियल अथॉरिटी होती हैं वही इन सब चीज़ों को करती है, जहाँ पर कि वो अपनी शक्तियों जो पावर जो है उनकी उनका दुरुपयोग करती हैं और अपनी लिमिट को क्रॉस करती हैं। तो उनको अपनी लिमिट के अंदर रखने के लिए ये जो प्रोविज़न है torture की वो इस कन्वेंशन के अंदर की गई है। और इस सब में उन सब पेन या सफरिंग को बाहर किया गया है जो कि लॉफुली आप पर इन्फ्लिक्ट की जाती हैं, यानी कि यहाँ पर कानून जो है वो भी आपको सज़ा देता है जिसकी की पेन सफरिंग होती है, तो उसको यहाँ पर बाहर रखा गया है कि भाई जो आप पर लीगली इन्फ्लिक्ट किया जाएगा वो तो भोगना पड़ेगा। torture के बारे में ये भी कहा गया है कि भाई ये वायलेशन है ह्यूमन डिग्निटी की और ये क्राइम अगेंस्ट ह्यूमन बींग्स भी है। और ये भी कहा गया है कि भाई इस तरह का जो लॉ है torture के अगेंस्ट वो कस्टमरी इंटरनेशनल लॉ का पार्ट है, यानी कि वो उसके अंदर माना जाएगा कि इसका बेसिक फीचर होना चाहिए इंटरनेशनल लॉ का कि भाई torture के अगेंस्ट जो है वो सख्त रूल्स बनाए जाने चाहिए। जहाँ तक बात करें स्टेट के ऑब्लिगेशन की, तो वो भी कहा गया है कि भाई स्टेट पार्टी जो है वो अपने एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे, जुडिशियल लेवल पर या लेजिस्लेटिव लेवल पर इस तरह के कानून बनाएंगे ताकि torture की जो घटनाएं हैं वो कम हो सके या उनको रोका जा सके। और torture जो है उसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता, इवन इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस। और ये सब इतनी स्ट्रिक्ट चीज़ें हैं कि इनको आप ड्यूरिंग वॉर या थ्रेट ऑफ वॉर हो या इंटरनल कोई इंस्टेबिलिटी हो उसके दौरान भी यूज़ नहीं कर सकते। और साथ ही सुपीरियर अथॉरिटी का जो डिफेंस है वो भी नहीं ले सकते। आप ये कहें कि भाई मुझे तो ऑर्डर आया था इसलिए मैंने torture कर दिया, तो वो डिफेंस भी आप नहीं ले सकते। और जितनी भी पार्टी है इस कन्वेंशन की वो ये इंश्योर करेंगी कि वो अपने जो म्यूनसिपल लॉ है उसके अंदर torture के अगेंस्ट प्रोविज़न करेंगी और torture को एज ए punishment जो है उसको एक अपराध बनाएंगी और स्ट्रिक्टली पनिश करेंगी उनको जो कि torture कमिट करेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों इम्प्लीमेंटेशन, कि इस कन्वेंशन के अंदर इम्प्लीमेंटेशन कैसे किया जाएगा उन सब बातों का। तो सबसे पहले है इसमें सी ए टी, इसको कमेटी अगेंस्ट torture भी कहा जाता है। इसमें दस एक्सपर्ट होंगे जो कि हायर मॉरल स्टैंडिंग के होंगे और ह्यूमन राइट के फील्ड में रिकग्नाइज एक्सपर्ट होंगे, और ये जितने भी एक्सपर्ट होंगे वो स्टेट पार्टीज़ के द्वारा ही चुने जाएंगे। और इसमें इक्विटेबल जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन का ध्यान रखा जाएगा कि ये कोशिश की जाए कि जो एक्सपर्ट हैं वो इस दुनिया के अलग-अलग कोने से चुने जाएं। और अगर इनको कुछ लीगल नॉलेज होता है या लीगल बैकग्राउंड से होता है तो वो एक आइसिंग the cake यानी सोने पे सुहागा एक तरह से एडिशनल वैल्यू होगी। और इनका जो कार्यकाल या टेन्योर होगा वो चार साल का होगा और इनको दोबारा से चुना भी जा सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों कि इस कमेटी के फंक्शंस या काम क्या होंगे। तो इसमें सबसे पहले है कि जो स्टेट पार्टी रिपोर्ट को सबमिट करेगी उनको ये कंसीडर करेगी, और इस रिपोर्ट के अंदर जो स्टेट पार्टी है वो बताएंगी कि उन्होंने इस कन्वेंशन को लागू करने के लिए क्या-क्या स्टेप उठाए हैं। और ये जो कमेटी है ये उन रिपोर्ट पर कमेंट कर सकती है, यानी कि टीका टिप्पणी कर सकती है और बाद में उन स्टेट पार्टी को दे सकती है कि भाई this is your report and our comment on it. और साथ ही ये जो कमेटी है वो उन कंट्रीज या स्टेट पार्टीज़ को भी बुला सकती है जिनके यहाँ की सिस्टमेटिकली torture किया जा रहा है, तो उनको बुला के ये उनसे डिस्कस कर सकती है, उनको कह सकती है कि भाई हमारे साथ कोऑपरेशन करिए ताकि ये जो आपकी स्टेट या कंट्री के अंदर हो रहा है इसको ख़त्म किया जा सके, इसको कंट्रोल किया जा सके। और इसके साथ ही ये जो कमेटी है वो इंटर स्टेट जो कम्युनिकेशन है उससे लेकर भी कुछ जो प्रोसीजर है उसको अडॉप्ट करती है या उसमें कुछ इसका रोल होता है। और साथ ही जो इंडिविजुअल कम्युनिकेशन है उससे लेकर भी ये कुछ फंक्शन परफॉर्म करती है। Now next है दोस्तों हमारे पास इंप्लीमेंटेशन में इंटर स्टेट कम्युनिकेशन, जो कि आप जानते हैं कि एक स्टेट जो है दूसरी स्टेट की शिकायत कर देती है, यानी कि एक स्टेट पार्टी जो होती है किसी कन्वेंशन की वो दूसरी स्टेट पार्टी की शिकायत कर देती है अगर दूसरी जो है वो किसी तरह की कोई वायलेशन कर रही है उस कन्वेंशन के अंडर। पर इस प्रोविज़न को अवेल करने से पहले जो आपको रिकॉग्नाइज़ करना पड़ेगा कमेटी को कि भाई कमेटी जो है हमारे मैटर में इंटरफेयर कर सकती है। तो फर्दर यहाँ पे ये कहा गया है कि मान लीजिए कि अगर एक स्टेट पार्टी जो है इस कन्वेंशन की प्रोविज़न को फॉलो नहीं कर रही है तो दूसरी जो है रिटर्न में उसको ऐसा करने के लिए कह सकती है। और इस तरह के कम्युनिकेशन के तीन महीने के रिसीव होने के अंदर अंदर जो दूसरी पार्टी है यानी कि जिसके खिलाफ कंप्लेंट की गई है उसको रिप्लाई देना पड़ता है। और अगर छः महीने के अंदर अंदर दोनों पार्टी जो है फेल हो जाती हैं इसको सॉल्व करने के लिए, तो फिर कोई भी पार्टी जो है वो कमेटी का रुख कर सकती है, यानी कि कमेटी को अप्रोच कर सकती है, दोनों में से कोई भी। और कमेटी जब भी इस मैटर को डील करेगी तो वो ये इंश्योर करेगी कि भाई डोमेस्टिक लेवल पर या म्यूनसिपल लॉ के अंडर जितनी भी रेमेडी मिल सकती थी उनको यूज़ कर लिया गया है, पर उनसे कोई आपको रिलीफ नहीं मिला है, इसलिए यहाँ पर मूव किया गया है। पर इसमें एक एक्सेप्शन हो सकती है कि अगर पार्टी ने अपने जो सिस्टम था म्यूनसिपल लॉ का उसमें उसने फाइल की ली थी अपनी एप्लीकेशन, पिटीशन, वटेवर, पर उसमें डिले किया जा रहा है, उस कंट्री की तरफ से ही डिले किया जा रहा है अननेसेसरली, तो फिर उसको एंटरटेन किया जा सकता है, चाहे मैटर जो है वो म्यूनसिपल लॉ के अंडर पेंडिंग ही क्यों ना हो। या फिर एक और एक्सेप्शन है जहाँ पर एक पर्सन जो है उसको लगता है कि भाई म्यूनसिपल लॉ के अंडर मुझे इफेक्टिव रेमेडी नहीं दी जाएगी, मेरे साथ भेदभाव किया जाएगा या मेरा जो मैटर है उसको सुना नहीं जाएगा। कमेटी जो है इसमें अपने गुड ऑफिसर्स प्रोवाइड करवाएगी, जिसमें कि वो ये चाहती है कि इस डिस्प्यूट का जो निपटारा है वो एक फ्रेंडली तरीके से हो जाए। और कमेटी जो है इसमें एक एड हॉक कॉन्सिलेशन कमीशन जो है वो अपॉइंट कर सकती है। यहाँ पर इस बात का ध्यान रखा जाए कि ये जो इंटरस्टेट का कम्युनिकेशन का सिस्टम है ये ऑप्शनल है, यानी कि पार्टी चाहे तो इसको अडॉप्ट करें, चाहे तो ना करें। और ये तब इन्फोर्स होगा जब पांच स्टेट पार्टी जो होंगी इस कन्वेंशन की वो क्या करेंगी, वो रेटिफाई करेंगी, यानी कि पांच पार्टीज़ का जो रेटिफिकेशन है वो उसकी कंडीशन है। नेक्स्ट है दोस्तों इसमें इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम, और इसमें भी स्टेट पार्टी जो है वो डिक्लेयर कर सकती हैं कि भाई जो हम कमेटी है उसके अंदर इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम जो है उसको रिकॉग्नाइज कर रहे हैं कि अगर हमारे देश का नागरिक को इंडिविजुअली जाके कंप्लेंट कर देता है तो वो कमेटी के द्वारा एंटरटेन होना चाहिए। अगर वो ऐसा रिकॉग्नाइज करती हैं तो उन पर ये लागू होगा और अगर वो नहीं करती हैं तो उन पर ये लागू नहीं होगा। यानी कि एक तरह से देखा जाए तो ये भी ऑप्शनल है कि पार्टी चाहे तो इसको अडॉप्ट करे, चाहे तो ना करे। तो इसमें भी कुछ कंडीशन है कि गुमनाम या एनोनिमस जो भी इसमें कम्युनिकेशन होगा उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, या फिर राइट टू सबमिशन की जो प्रोसेस है उसका दुरुपयोग किया गया है तब भी इसको एडमिट नहीं किया जाएगा। और साथ ही अगर जो आपका कम्युनिकेशन है वो इस कन्वेंशन की प्रोविज़न के साथ इनकम्पैटिबल है, यानी कि उन दोनों में तालमेल आपस में नहीं है, कन्वेंशन कुछ कह रही है, आपका कम्युनिकेशन कुछ कह रहा है, तो उस केस में भी फिर इसको एडमिसिबल नहीं किया जाएगा। एक और सिचुएशन हो सकती है जहाँ पर कमेटी जो है वो इस कम्युनिकेशन को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दे, जहाँ पर कि आपका कम्युनिकेशन के रिलेटेड जो इशू है वो पहले ही किसी और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के अंडर पेंडिंग पड़ा हुआ है, वो उसको इन्वेस्टिगेट कर रही है या उसको कैरी ऑन कर रही है, तो उस सिचुएशन में भी यहाँ पर फिर वो आपका कम्युनिकेशन जो है वो एक्सेप्ट नहीं होगा। और इसके साथ ही जैसे कि मैं पहले भी कह चुका हूँ कि इंडिविजुअल जो है वो सारी डोमेस्टिक या म्यूनसिपल लॉ के अंदर जितनी रेमेडीज़ मिल रही हैं उनको अवेल करने के बाद ही यहाँ पर अप्रोच करेगा। कमेटी जो है वो एग्जामिनिंग के लिए क्लोज मीटिंग करेगी, यानी कि बंद रूम में या सीक्रेटली करेगी। और इंडिविजुअल कम्युनिकेशन सिस्टम तब कम टू फोर्स होगा जब फाइव स्टेट पार्टी जो हैं इसके रिगार्डिंग डिक्लेरेशन करेंगी। नेक्स्ट है दोस्तों स्पेशल रिपोर्टर ऑन torture. इसको commission on the human right के द्वारा अपॉइंट किया गया था और इसका काम जो था वो एग्जामिन करना उन क्वेश्चन को जो कि रिलेटिंग टू torture हो और साथ ही कोई इन्फॉर्मेशन इससे रिलेटेड हो जो कि बहुत क्रेडिबल हो और बहुत ज़्यादा यूजफुल हो उसको भी प्राप्त करना और इस तरह की जितनी भी इंफॉर्मेशन हो उस पर रिस्पॉन्ड करना इमीडिएटली। ये गवर्नमेंट के साथ कॉन्टैक्ट भी रखता है और गवर्नमेंट को सजेस्ट भी करता है कि भाई इस तरह के एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर, लेजिस्लेटिव लेवल पर या जुडिशियल लेवल पर इस तरह की चीज़ें करिए जिससे कि हम इस torture के जो एक थ्रेट है उसको कम कर सकें या उसको कर्ब कर सकें। और ऐसा भी कहा गया है कि इसका जो काम जो है वो सिर्फ स्टेट पार्टी तक सीमित नहीं है, बल्कि बाकी जो यूनाइटेड नेशन के मेंबर हैं जो उस कन्वेंशन की स्टेट पार्टी नहीं है उनके ऊपर भी लागू हो सकता है। और नेक्स्ट है दोस्तों optional protocol on convention on torture, यानी कि जो कन्वेंशन हमने पीछे पढ़ी थी उसका प्रोटोकॉल या ऑप्शनल प्रोटोकॉल भी है। इसके आर्टिकल वन के अंदर कहा गया है कि भाई जो ऑब्जेक्टिव होगा इस प्रोटोकॉल का वो होगा कि एक वो कंटिन्यूली सिस्टम बनाए जिसमें कि इंडिपेंडेंट इंटरनेशनल जो बॉडी होंगी वो स्टेट पार्टीज़ के जो टेरिटरी है वहाँ पर विजिट करें, जिसमें कि वहाँ पर देखें कि भाई जो लोग हैं यहाँ पर वो खुश हैं, क्या वो अपनी आज़ादी को एंजॉय कर रहे हैं, उनके अगेंस्ट या उनके विरुद्ध किसी तरह का कोई torture या यातनाएं तो नहीं दी जा रही हैं, या उनके को मान सम्मान को डिग्रेड तो नहीं किया जा रहा है। आर्टिकल वन जो है इस प्रोटोकॉल का, उसके अंदर इस प्रोटोकॉल का ऑब्जेक्टिव बताया गया है या उद्देश्य बताया गया है कि भाई ये क्यों बनाया गया है। इसमें कहा गया है कि भाई इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पर इस तरह की बॉडीज़ बनाना जो कि विजिट कर सकें उन कंट्री या उन स्टेट पार्टीज़ में या फिर उन जगहों पे जहाँ पर कि लोगों को उनकी लिबर्टी यानी आज़ादी से अलग रखा जा रहा है या उनको वो एंजॉयमेंट नहीं दिया जा रहा है। आर्टिकल टू जो है इस प्रोटोकॉल का, उसके अंदर एक सब कमेटी जो है उसको एस्टेब्लिश करने की बात की गई है। इस कमेटी के अंदर दस मेंबर होंगे और जैसे ही इस प्रोटोकॉल का पचासवां रेटिफिकेशन हो जाएगा उस वक्त इस सब कमेटी के मेंबर की संख्या जो बढ़ाकर 25 या 25 कर दी जाएगी। इसमें जो मेंबर बनेंगे वो हाई मॉरल कैरेक्टर के होंगे और उनका एक एक्सपीरियंस भी होगा फील्ड में, और अगर ये क्रिमिनल लॉ से रिलेटेड हो तो बहुत बढ़िया। सब कमेटी उन जगहों पर भी विजिट कर सकती है जहां पर कि लोगों के साथ torture हुआ हो या उनको अपनी आज़ादी या लिबर्टी से अलग किया गया हो। और साथ ही ये स्टेट को जो एडवाइस भी कर सकती है वो किस तरह से अपना एक सिस्टम बिल्डअप करें जिसमें कि जो उनको आसानी हो इस तरह के torture या जो इनह्यूमन बिहेवियर या degrading जो treatment है उसको कम करने में या उसको ख़त्म करने में। और ऐसा नहीं है कि जब इस सब कमेटी को छूट दी जाएगी तो वो एब्सोल्युटली जो है वो उन काम को कर सकती है। स्टेट जो है इस पर नज़र भी रख सकती हैं और चाहे तो ऑब्जेक्शन भी रेज़ कर सकती हैं। और ऑब्जेक्शन लेने का कारण हो सकता है जैसे कि पब्लिक ऑर्डर, पब्लिक पीस, जो नेशनल डिफेंस है, नेचुरल डिसास्टर या सीरियस डिसऑर्डर हो। यानी कि अगर इस तरह की चीज़ें जो हैं एग्जिस्ट करती हैं तो स्टेट कह सकती है इस कमेटी को कि भाई नहीं, हम आपको इन चीज़ों की एक्सेस नहीं देंगे।